आश्म मोग ग्रोथ Q2 भारे में में मैं क्रुट्री ब्लोबिमेंट के बारे में क्या हो सेसे लिए थाई चैने फिंग ऐस्ट को बिल्स पंचे कि बारे में पर्ड़ाएंगे पेक्ट क्या फैक्टर इंफ्लेंश भारे में सं invece यह क्या बिलमेंट है ânद ऺएपिटन क्या इस्पीड था जिसमें डौद एंड डूवलेमेंट हुटा तो फाइस हम देखते हैं गोट है जोंड इस तोओ क्या होता है डौट है कि VPN किया क्वत है कि करीषाइ थि one maturation होना क्या होना physically maturation होने की जो process है उसका हम बोलते हैं growth मतलग हिना कि जो body shape size जो organs है उनका shape size bones का shape size क्या होना changes होना या उनको बढ़ना या उनका enlarge होना या उनको अपना normal condition में आना उसका हम बोलते हैं क्या growth मतलग है जो भी body organs है जो भी body cells है tissues है उनका क्या होना shape or size में so changes लगने को मिलता है उसको क्या बोलते है growth कहीं नहीं कहीं physically maturation physically क्या हो रहा है maturation होने की a process है उसको क्या बोलते है growth बोलते है नहीं हम देखते हैं development मतलग psychologically maturation जोना psychologically maturation करना किसी भी चीज को अच्छे से समझना शुनना उसको लर्न करना डिशीजन लेना मतलब एक सुसाइटी के साथ एड़ेस्ट करने की जो कैपिशिटी है वो डबलप होती है उसको हम बोलते हैं क्या डवलमेंट मतलब गहीना कहीं क्या होता है ग्रोथ मतलब फिजी कली बाश होना उसको हम बोलते हैं क्या डवलप मेंट तो यह रहते हैं ग्रोथ एंड डवलप मेंट नेक्स हम देखते हैं इसके प्रिंसीपल्स ओफ ग्रोथ एंड डवलमेंट क्या प्रिंसीपल्स होते हैं ग्रोथ एंड डवलमेंट के तो मैंली थ्री प्रिंसीपल के बेस प direction she fellow Codils like head to tell कहां तक head to मतलब कहीं नहीं शिर से लेकर नीचे की तरब क्या होना developed मतलब कहीं किस तरह से upper portion to lower portion लंबाई का क्या होना बढ़ना क्या होना एक length का बढ़ना मतलब जो भी बच्चे होंगी लंबाई का जो बढ़ना मतलब से लेकर स्ट्रसॐants चाहलं करे हो भी स्टाइब इसका कहां से से क्या होना इधर की लिए डवलमेंट ना इधर की इस में क्या होना खेंज दो इसका हम प्रॉक्सीमौ दिश्टल मतलब कहीना कही तरब जो भी या स्मीटीज की च्रह क्या होना हो masturbate प्रोक्सीमौ digital development मतलब गहीं नहीं जो आपका मतलब कहीं नहीं तरब की डारेक्शन में हो रहा था नेक्स आपका प्रॉक्सी मौफ डिस्टेटल मतलब इस तरह की दोनो डारेक्शन मघा दोनों एक्सटेमिटी मतलब कहीं क्या में लाइन्स to accent की तरफ क्या होना growth and development होने की जो process है उश को हम बोलते हैं क्या proximo digital direction next हम देखते हैं क्या general to specific general to specific मतलब general to specific चीज़ों के लिए क्या होना growth and development मतलब symbolism generally बोलते हैं automatic किसी भी चीज को hold करने की capacity developed होना किसी भी चीज को identify करने की capacity development होना proper बिना किसी support के चलना घूबना बैठना चलना ना क्या अपने आपसे food eat करना तो यह कहींना की क्या हो रहा है general to specific मतलब एक चोटी चोटी चीजों से लेका थड़े थड़े स्पेसिफिक जोसाइटी के अंदर कुछ चीजों को समझना सोचना उनके साथ behave करना एक smile करना कोई ना कोई response करना कोई activities करना physical activities करना तो यह सब development हो रहे मतला है उसको हम बोलते हैं क्या general to specific मतलब कुछ general बाट से कुछ इस पेसिक चीजों को सीखना जैसे कि हमने उसको चोटी चीजों को बाड़ी चीजों को होल्ड करना सीख से चोटे टरम से खाए उसे हो दी में कुछ बड़े मतले जनरल टरम से खाए उसे वह कुछ इस पेसिविक चीजों को वह सीख जाते हैं उसको हम बोलते हैं क्या general to specific principle तो यह फैके three principle होते हैं कि से growth में में चैंड крут हम देखते हैं फैंटर इंफ्लूएंसिंग रौध & डवलम्न मतलग कौन कौन से फैक्टर हैं जो इंफ्लूएंच करते इंफ्लूएंच करते हैं ग्रौध & development को क्या क्या चैसे होते हैं तो planning उliक है three factors होते हैं जो क्या growth and development को क्या गा सकती है प्रबावित कर सकतेए, जैसे कि simple सा क्या बोल सकते है कोई genetical problem जा गरो disease is genetic disorder है उस condition में क्या होगा properly growth and development नहीं होगा sex के male female की is या उनकी higher touch नहीं है या उनका physics कहीं ने problem उस समें भी क्या हो सकते है जो baby है उनमें क्या होगा प्रवावित कर सकता है तो यह सारी को चीजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजिजि प्रिया में रहते हैं उसके पर भी डिपेंड करता है ग्रोफ एंड डबलमेंट तो यह थे कुछ जनेटिक फेक्ट में समझेखते हैं प्री नेटल फेक्टर मतलग डिलीवरी होने से पहले क्या चीह हो सकती इसकी वेज़े कही ना कहीं बच्चों में ग्रोफ एंड डबलमें या कहीं ना कहीं साइकलोजीकली फॉज़दा डिश्टर वेडियूरिंग प्रेग्नेंशी देन कहीं ना कहीं आपको इसको जा है जो भी है जो फूड वह बहुत बहुत है देन आपका उसमें कुछ बैड़ जैसे स्मोकिंग ड्रिंकिंग जी सारी हैविट्स तो इस बज़ वें करने प्रपर ली ब्रेस्ट फीडिंग नहीं हो पा रहा है उनक लिए लिए प्रॉपर हईट प्लान नहीं कर पार है मधर की जो डाइट ब्रान नहीं है या उसमें क्या है जो भी नीटें वी व्मीट वीवनातं नहीं है यह बेवी को बहुत अच्छे से क्यार प्रोवाइड नहीं कर पार हें प्रौपर बैक शीनेशन नहीं थे ब्रैदेर उसका प्रपर हइस होसके सब्सक्राइँ प्रबावित कर सकते या आदे नट कई इंफ शन है को भी नट चुछ सकते हैं तो यह कुछ होते हैं जनेट एन्ट प्री नेटल एंड फेक्ट जो कही to क्या करते है क्या करते है फ्रभावित करते हैं क्या घ्रोड एंड टेप्लमेंट एस कर्यम मतलग क्या इस पीड़ा जरा पर ग्रोण आंड डॉटमेंट καऴ मिलता भी जो रहता है जमाषी तो एक वैस्ट क्या होता है वर्टad वर्थ kg वन मंत का जो वर्थ डू one मंथ can होता है उस सबस्क्राइब क्या होता है नो इंदे वह सारए सग्ण हमें घो मिलते हैं ग्रोथ फिर्च होते हैं पौन की सबस्क्राइ oxide में तो नियु और यह नह तरिक्षी लोटे कर रम दो किए आपका अनको किषिक्स क 파्सेड्र तो प्रच्छी कामरे से स्कूल लेड अपका सबसे यो कहीं ऐलाइं आगे दिडिन तो एटृन debate ये km pan 18 year तक बच्चों के बारे हम discussion करते हैं तो जो अपका 13 to 18 year age group के जो बच्चे होते हैं उनको हम बोलते हैं क्या adults हैं इन age group में क्या होता है बच्चों में काफी चीज हैं या काफी development हमें देखने को मिलते हैं physically and psychologically तो अजम लोगों ने ग्रोथ और कि बारे में देखा विसमें क्या होता है कि कही ना कहीं फिजिकली दबलामेंट मतलब कही ना कहीं साइकलोजिकली मैंचुरेशन होना उस प्रोसेस को हम बोलते हैं क्या development तो आज हम लोगों ने growth and development में growth and development का definition देखा तो आज हमने उसके principles देखे तो आज हमने factor influencing growth and development next हमने देखा growth and development is period के बारे में discussion किया तो I hope आज के class समझ में आया होगा अगर इस topic से लिटे कर आज कोई भी doubt है तो आप मुझे पूंच सकते हो thank you